जैप्रकाश यादों बोली है आप बोलते जाहिए ये सही चलिए अधर्च मोहदय देश के सामने लोकतंद्र के सबसे बड़े पंचायत में मंदिल में एक अती महत्पुन विशे पर चर्चा हो रही है इनका दाम दे तो बोलने में तो अच्छा है जिसे संसद गंभीरता से लिया है और आपने बोलने का आदेश दिया है सबों को सुनते रहे औरों को सुनेंगे सरकार का जवाब भी सुनेंगे लेकिन या मुल्क किसका है हम सबों का है यानि हिंदू मुस्लिम सी किसाई आपस में भाई भाई या देश किसका है राम रहिम के बंदों का है इस्वर अल्ला तेरो नाम सब को सन्मत दे भगवान इसका या देश है लेकिन इस देश में बाताबन को बिगारा जा रहा है, बड़े आदर करते हैं आदर्विया खुम्दे बाबु का. हम लोग को उन्होंने राईती में उनका जहन्दा लेके भी हम लोग चलते थे. लेकिन जो उनका आज का भासन हुआ आदम ये हुकुम्दे बाबु का ये लोहिया बादी का भासन नहीं था अध्यक्जमोहदे डाटराम लोहिया के आत्मा रोती होगी ये भासन मनुबादी सक्तियों का था और नागपूर वाली सक्तियों का भासन था देश की प्रतिष्ठागिरी है देश सर्मसार हुआ है क्यों हुआ है आज आज गंधी कहां है आज गंधी चाहिए आज लोकनाई जैप्रकासान चाहिए आज अब अर्लाब नेहरू चाहिए और जो है आज डाटरामुलहर लोहिया चाहिए आज उनको आना चाहिए वो आत्माज कहां है आज अद्धेश मोहदय मैं हमेशा आपकी और देखकर कही बात रखूँगा इसलिए कितने अंधड़ा आए और कितने दुफान आए आपका र ठंदा को उचा किया था मत बूलिये मत भूलिये ही शीता मरी का तलिला हो रहा था हृता हृता है किसम लालू जी है एक एले हार अब बढर शेम को रहा है ट्हाओं। मैं जो है दो तीन में अपनी बात खादम करूँगा इसे लिए कि आज जो है जो इनसान और जानबर में अंतर नहीं करता उसमें इनसानियत नहीं है उसमें कहिन करें जलात की आत्मा प्रवेश कर जाती है जलात की आत्मा यह जो है हमें समझना है हम तो किस्रबंसी हैं हम तो अब कुल में पाइदा लिये हैं हमें कोई गाय पालन सिखाएगा नहीं नहीं तो पालन नहीं सिखा पाएंगे हम तो को बर्धन परबत को भी उठाएं अदेज मोहता हैं तो तीन में के समय बिंती करके आप से मांगते हैं बिंती करके मांगते हैं हम तो जो है कोबर्धन परबत को भी उठाएं अगर कोई मनुबादी को बुढ़ी गाय दे दे वो गाय लेने का काम करेंगे ना हिंदू ना मुस्लिम न सिक्ष न इस्वाल है हमें जो है हम सब एक हैं लेकिन ना हम हिंदू धर्म को छोड़े बस हो किया हो किया मुहम्मद असरे लाक आप